खबर पर बात करते हैं पेपर लीक मामले में पाइलट के बयान के बाद बाक फूट पर आए है राजिस्थान के सीम अशोग गहलोत अशोग गहलोत ने सफाई दी है अशोग गहलोत ने कहा कि दूसरे आराज्यों में भी पेपर लीक हो रहे हैं गहलोत ने कहा कि उनकी सरकार स जादा सक्त कदम नहीं कहीं उठाए गए अरोपियों के घर गिरा दिये गए जबकि कई अफसरों को सस्पेंट किया गया है दरसल पिछले दिनों पेपर लीग के कई माबले सामने आये राजिस्थान में जिसके बाद कई ऐसे लोगों के घरों पर बुल्डोजर चले जो चो इन गती विधियों में सलिब थे और अब अशोग गैलोत का ये बड़ा बयान आया है जिस पर उन्हें ने कहा कि जितने बड़े कदम राजिस्थान में उठाए गए इतने बड़े कदम और कहीं नहीं उठाए गए पर लिख की बात है यह से मुद्य जो जनता को भी कुझ तक्रीफ देते हैं वहीं क्या हो रहा है जबकि यह भी जगने वाली बात है गए पर लिख हुए हैं तो रार्तान एक मातर आजी देश के अंदर है अने को राजियों पेपर लिख हुए है तो जहां हमने पेपर कहचे हुआ किसने के उन तक हम पहुंचे हैं, के अधिकारियों को हमने डिस्मिश कर दिया, के उनको हम लोगों ने उनके मकान मकान के बुड़ों इसला दिये, कादून पाच कर दिया, जो कड़े कदम हमने उठाए हैं, और जो बच्चे थे, उनको डिवाय कर दिया एकजाम जाने से भविश्य के अंदर इतने कड़े कदम हिंदुस्ताल में नहीं उठाए गए यह देखना पड़ेगा सब्सक्राइब क्या कर सकती है इसकार नोपने देरी तीन लाग से जहदा इसी ती नहीं नहीं है और वो नाम बता देगा हमने सब्सक्राइब करने के लिए जो यह सोचे कि जो जिसने ये सब शडिन ते किये हैं जिसने ये पेपर आउट करने के लिए जो मिली बहुत करते हैं उनके तेह तक पहुंचे और हम पहुंचे भी हैं आगे भी छोड़ेगे नियम लोग